दो दिन कुछ ना जगां बारश का अनुमान तमिलनाडू और पुल्डुचेरी के अधितर हिस्सों में बरसेंगे बादल दो दिन मनार की खाड़ी और कॉमनेर इराके में 55-55 किलो मीटर प्रती घंटे की गती से चलिंगी तेज हमाएं मचवारों को इन इलाकों में न जाने की सल्हा केरल के कन्नूर में अधिक्तम तापमान रहा 35.9 डिगरी पश्मी राजस्थान के चुरू में नियूतम तापमान 5.95 डिगरी दर्ज नमस्कार आप देख रहे हैं दूर दर्शन किसान मौसम खबर में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ जोटसना टंडन मौसम खबर में जानेगे कहां होगी बारिश कहां रहेगा मौसम साफ कैसे रहेगी तापमान कि स्थिती साथी किसानों के लिए खृशी साला हबी लेकिन सबसे पहले नजर आज की बड़ी खबरों पर आज और कल दक्षणी आंतरिक करनाटक में कहीं कहीं होगी मुसलाधार बरसाथ दो दिन तठियांद प्रदेश और रायल सीमा में बिजली चमकने के साथ चलेंगी तेज हमाई दक्षणी तमिलनाडू में दो दिन एकका दुका जगां काफी तेज बरसाथ कानुमान दो दिन तमिलनाडू और पुडूचेरी में बिजली कड़कने के साथ तेज हवाओं के आसा दक्षणी अंतरे करनाटक में कल बिजली चमकने के साथ चलेंगी तेज हवाएं दो दिन केरल में कहीं कहीं जोरदार वर्शा संभव केरल में दो दिन बिजली की चमक के साथ चल सकती है तेज हमाइं कल लक्षुदीप में कहीं कहीं हो सकती है काफी तेज बरसाफ आईजे बुलटिन में बढ़ते हैं आगे एक नज़र डालेते हैं मौसम पुर्वानुमान पर जाननेते हैं कि अगले दो दिन देश भर में कहां होगी बरसाथ और कहां रहेगा मौसम साफ मौसम विभाग के अनुसार आज और कल जमुकश्मीर और लड़ताग में बारिश नहीं होगी हिमाचल प्रदेश और उत्राखंड में भी पारिश की लिहास से मौसम साफ रहेगा इसके लाबा दो दिन पंजाब, हरियाना और दिली में भी वर्षा के आसार नहीं है पूर्वी और पशिमी उत्रप्रदेश में दो दिन बादल नहीं बरसेंगे साथ ही दो दिन पूर्वी पशिमी राजिस्तान में भी धूप खिली रहेगी मौसम विभाग के अनुसार पूर्वी भारत में दो दिन बिहार, चारकण और ओडिशा में भी मौसम साफ रहेगा गांगे पशिमंगाल में दो दिन पानी नहीं बरसेगा आज और कल उभेमाले पशिमंगाल और सिक्किम में कहीं कहीं पर साथ हो सकती है दूसरी और अरनाचर प्रदेश में कल एकका दुक्का जगा वर्षा की संभावना है असम और मिघाले में दो दिन बादल नहीं बरसेंगे अंत में रुख करते हैं दक्शिन भारत का दो दिन तटिया अंत्रदेश राल सीमा और देलंगाना में कुछ जगा बारिश का अनुमान है तमिलनाडो और पुडुचेरी में दो दिन अधिकतर अलाकों में बरसाथ होगी दो दिन तटिये और दक्षणी आंतरिक करनाटक के कुछ हिस्सों में बादल बरसेंगे उतरी दक्षणी आंतरिक करनाटक में दो दिन वर्शा नहीं होगी केरल और लक्षदीप में भी दो दिन बरसात के आसार दिखाई दे रहे हैं दो दिन अंडमा निकोबार में कई जगा बारिश का अनुमान है तो अभी आपने मौसम पूरवा अनुमान की विस्तार से जानकारी हासल की अब आईए बुल्टिन में बढ़ते हैं आगे पिछले 24 घंटों के दोरान हुई बारिश पर डालते हैं एक नसर अंडमान निकोबार में कहीं कहीं पिछले 24 घंटों के दोरान बारिश हुई जमकरश्मीर, लद्दाक और गिलगत में कहीं कहीं हलका कोहरा चाया रहा पंजाब और पूर्वी उत्तरप्रदेश के भी कुछ थानों पर हलका कोहरा देखने को मिला पश्मी उत्तरप्रदेश के एक अदुक्का हिस्सों में हलका कोहरा चाया रहा नागलेंट, मडिपूर, मिजरम और दृपुरा में भी हल्की कोहरे की चादर बिची रही और अब आई ये जायजा ले ले लेते हैं तापमान की स्थिति का सबसे पहले बात करेंगे अधिक्तम तापमान की बश्यमी राजस्तान के कई हिस्सों में अधिक्तम तापमान सामानी की मुकाबले 3-5 डिग्री उपर और रहा इसके विपरी इतरायल सीमा में कहीं कहीं अधिक्तम तापमान देर से 3 डिग्री नीचे आया है अदमान निकोबार में भी कहीं कहीं अधिकतम तापमान में 1.5 से 3 डिग्री तक की गिरावच आई है देश के मैदान इलाकों में सबसे ज़्यादा तापमान केरल के कणनूर में 35.9 डिग्री सेल्सिस दर्श किया गया और अब आईए बात कर लिते हैं निकोबार में 5 डिग्री ज़्यादा रहा जमु कश्मीर के भी कुछ सानों पर निकोबार में 3 से 5 डिग्री तक की बढ़ोतरी हुई है नागलेंट के कुछ इस्सों में निकोबार में 1.5 से 3 डिग्री बढ़ा है देश के मेंदानी लागों में सबसे कम तापमान परश्यमी राजस्थान के चुरू में 5.5 डिग्री सेल्सिस रिकॉर्ड किया गया इसके साथ ही मौसम खबर में वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का जल लौटेंगे वापस आज की फसल के साथ आप देखते रहिए दूर दर्शन के सांग बेमारियों से कैसे बचेगी फसल मुवेशियों की मुश्किलों का क्या है हल कहां से लाएं बीट कितनी लगेगी खाद किसानों के हर फोन का विशेशक्य देखे जवाब देखिए हेलो किसान लाइफ सुमबार से शुक्रवार शाम छे बजे गावों और पिछरे क्षेत्रों में सरकारी योजनाओ के जानकारी पहुँचा देश में कौशल और क्रमता विकास कर ग्रामीनों को सामाजिक बदलाव और विकास से जोडने की दूरदर्शन किसान के पहल चौपाल चर्चा देखे सुमबार से शुक्रवार सुभा नौ बजे ब्रेक के बाद एक बाद फिर आप सभी का स्वागत है मौसम खबर में आए बोल्टिन में बढ़ते हैं आगे बात करते हैं खेती किसानी की किसान भायो भेनो ये समय फसलों की बुवाई और उनकी निराई के लिए बिलकुल अनुकूल है आईए जानते हैं स्विशेश रिपोर्ट में अलग अलग जलवायू और मिट्टी के आधार पर फसलों की बुवाई करना उचित रहता है अगर ओडिशा की बात करें तो पस्च में मध्य ओडिशा के मैदाने हिस्सों में इस समय किसान सूरज मुखी और सरसों की बुवाई कर सकते हैं यहां सबसियों में तोरई, टमाटर, पालक और धन्या आदी बोल सकते हैं मध्य ओडिशा में प्यास की नरसरी बोने का काम करें यहां के किसान पत्ता गोभी और फूल गोभी की बुवाई भी कर लें ओडिशा के उत्तरी पस्च में पठारी इलाकों में और उत्तर पूर्वी तट्यक शेत्र में तयार धान की कटाई का काम पूरा करें पोडिशा के उत्तरी पश्च में पठारी इलाकों में गेहूं, मूंग और मटर की बुआई का काम करें यहां मसूर, तिल और तोरई भी पोज सकते हैं उधर पश्च में भारत के मध्य गुजरात में गेहूं, चने और धन्य की बुआई जारी रखें दक्षणी गुजरात में किसान लोबिया, चना, मूंग और रभी की अरहर बोज सकते हैं यहां के किसान रभी के चारे की बुआई और गोभी की रोपाई भी कर ले उत्तरी गुजरात में सौफ, जीरे और सर्सों की बुआई जारी रखें यहां के किसान गेहू, चना, धनिया, लहसुन और प्यास की बुआई भी कर सकते हैं साथी महराष्ट के कौंकड में तयार धान और रागी की कटाई जल्दी पूरी कर लें ताकि बुआई के लिए दूसरी फसलों में देरी न हो यहां के किसान जल्दी सरसो, चना और सूरज मुखी की बुआई का काम भी पूरा कर लें कौंकड में रभी की मुँफली की बुआई पूरी करें मध्य महराष्ट में कपास को चुनने का काम जारी रखें यहां के किसान चना, गेहू, मक्का, आदी रभी फसलों की बुआई पूरी करें यहां गन्य की बुआई के लिए अंतिम समय हैं विदर्भ में रभी की फसलों में गेहू और अल्सी की बुआई अभी करते रहें आईए बढ़ते हैं आगे और अब बात करते हैं आज की फसल की ये दोमट मिट्टी सबसे उप्युक मानी जाती है सर्जों के खेत में पानी ठहरना नहीं चाहिए खेतों से जल निकासी की उचित व्यवस्था होनी चाहिए एक हेक्टेर बुआई के लिए तीन से चार किलो बीच पढ्याब्ध होते हैं कतार से कतार के बीच की दूरी 30 से 45 स सेंटीमीटर रखे बुआई के 15 से 20 दिन बाद घने पौधों को निकाल दे और दो पौधों के बीच 15 सेंटीमीटर की दूरी कर दे खर्पतवार नियंद्रन के लिए विशेशग्यों की सलहा पर उचित दवाओं का छिड़काव करे सर्सों की खेती के लिए गोबर की आधी हुई खात की बुआई से पहले और अंतिम जुताई के समय खेत में मिला देना चाहिए तथा सीचित दशा में 120 किलोग्राम नाइट्रोजन, 60 किलोग्राम फौसफोरस तथा 60 किलोग्राम पौटाश तत्व के रूप में प्रती हेक्टेयर की दर से प्रियोग करते हैं नाइट्रोजन की आधी मात्रा, फौसफोरस तथा पौटाश की पूरी मात्रा बुआई से पहले अंतिम जुताई के समय खेत में मिला देनी चाहिए सर्सों में पहली सीचाई, फूल आने के समय और दूसरी फलियों में दाने भरते समय करनी चाहिए जाड़ी की मौसम में अगर बारिश हो जाए तो दूसरी सीचाई की भी जरूरत नहीं पड़ती बुआई से पहले मिट्टी की जाँच जरूर कराए सर्सों की फसल में जब 75 प्रतिशत फलियां सुनहरे रंगी हो जाए तब फसल को काट कर सुखा कर या मड़ाई करके बीच अलग कर लीने चाहिए सर्सों की बीच को अच्छी तरह सुखा कर ही भंडारं करना चाहिए अब आईए बोल्टिन में बढ़ते हैं आगे और आपको मौसम के अनुसार खेती की कुछ खास बाते बता दे उप्यमाले पश्यमंगाल में मक्का और सर्सों की बुआई को जारी रखे किसान पश्यमंगाल के किसान आलू, मतर और कोभी की बुआई करें गांगे पश्यमंगाल में तयार अमंधान की कटाई कर लें यहां के किसान धान की गणाई के बाद सरसों की बुइए कर सकते हैं गांगे पश्मंगाल में मसूर की बुइए के लिएए क्षेट तयार करें पश्मंगाल में मिर्च, टमाटर और कोभी की रुपाई का समय है पश्ममंगाल के जलोड इलाके में मतर और रभी प्यास बो सकते हैं किसान पंजाब में भी पत्तेदार सबजियों की गुआई और कोभी की रुपाई करें यहां के किसान कंदवाली सबजियों की गुआई कर सकते हैं इसके साथ ही मौसम खबर में वक्त तो चला है एक और छोटे से ब्रेक का जल लोटिंगे वापस कृशी और मौसम से जड़ी कुछ और जानकारियों के साथ आप देखते रही है दूरदर्शन के सांग क्या आप किसी बीमारी से परिशान है चाहते हैं डॉक्टर की सला तो हम है आपके साथ बताएंगे आपको जीने की राह समस्याएं आपकी समाधान देश के मशूर विशेशक्यों के घर बैठे बात करें देश के जाने बाने डॉक्टरों से हमारे लाइव प्रोग्राम स्वस्त किसान में हर शनिवार शाम छे बजे से साथ बजे तक ये काम्याबी है अनदाता की ये कहानी है खेत और खलिहानों की कैसे करें अपने पशू की देख भाल जानिए गाउं-गाउं के किसानों का हाल देखिए गाउं-किसान सोमवार से शुक्रवार दोपहर बारा बजे सिर्फ डीडी किसान पर ब्रेक बाद एक बाद फिर आप सभी का स्वागत है मौसम खबर में आये बुल्टन में बढ़ते हैं आगे आपको मौसम के लिहास से खेती की कुछ और विशेश पाते बता दें पंजाब के किसान इन दिनों नीवू वर्गिये पौधों की रुपाई कर सकते हैं आम, अमरूद, पपीता, बेर, लीची आदी के पौधों की रुपाई के लिए ये समय अनुकूल है पंजाब में रभी की फसलों की बुआई जारी रखें पंजाब के किसान जल्द ही गेहूं और मटर की बुआई पूरी कर ले पंजाब में उन्नत किस्म के गेहूं की बुआई कर सकते हैं पंजाब में शलचम, मूली और गाजर की उन्नत किस्में लगाएं पंजाब के किसान टमाटर की पौध तयार करने का काम करें पंजाब के मध्य भाग में भी बेंगन और टमाटर की नरसरी तयार करें और अब आई एक बाद फिर से नजर डाल लेते हैं मौसम की कुछ और एहम जलकियों पर लक्षदीप में कल बिजली चमकने के साथ चलीगी तेज हमाई कल अंडमान निकोबार में कहीं कहीं तेज बारिश का अनुमान अंडमान निकोबार में कल बिजली कड़कने के साथ तेज हमाई के आसार आज दक्षिन पश्चम बंगाल की खाड़ी में सतर से असी किलोमीटर प्रती घंटा रहेगी हवाई की रफतार दो दिन मननार की खाड़ी में 55-65 किलो मीटर प्रती घंटा रहेगी हवाओं की रफतार मचवारों को इन अलाकों में ना जाने की सलहा और अब चलते चलते एक नज़र अगले चार दिनों के लिए नौ शहरों के तापमान पर तो किसान भाईयों भेनों मौसम खबर में केवल इतना ही उमीद है कि मौसम खबर से आप सभी को मदद मिल रही होगी मौसम का तासा हाल और करशी सला लेकर फिर होंगे हाजर देखते रहें दूर दर्शन किसान और मुझे दीजे जासा नमस्कार